हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स अपने इस YouTube channel anuj gs academy में। तो फ्रेंड्स देखिए, आप सभी देखिए यूपी b.ed 2019 की तैयारी कर रहे हैं, तो फ्रेंड्स ये चैनल आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। देखिए यहाँ पे 2017 का सोल्ड पेपर यहाँ पे मैं आपको करा रहा हूँ, जो कि फर्स्ट पेपर सभी के लिए कंपलसरी होता है। और इसमें देखिए टेस्ट करने के बाद यहाँ पे आप जो है अपना स्कोर जरूर बताएँ फ्रेंड्स। और देखिए यहाँ पे थोड़ा सा कोर्स और आ रहा है, एक आपका ज्योग्राफी और आपका इकोनॉमिक्स और थोड़ा सा बचा है पॉलिटी फ्रेंड्स। तो उसके बाद जो है प्रैक्टिस सेट बज यहाँ पे जो है आपको कराया जाएगा। तो इसमें देखिए चलते हैं फ्रेंड्स, देखिए टेस्ट की ओर। इसमें देखिए फ्रेंड्स एक आपका जो काफ़ी जो कंफ्यूजन था, देखिए ये था आपका कि आपका देखिए आपका बीए से है, आप बीए, बीएससी, बीकॉम या हो आप एग्रीकल्चर। तो देखिए क्या इसको, देखिए एग्रीकल्चर वालों को क्या आर्ट्स पढ़ना पड़ेगा, क्या बीए वालों को साइंस पढ़ना पड़ेगा, कॉमर्स वालों को क्या देखिए क्या क्या पढ़ना पड़ेगा। तो ये जो है काफी बड़ा कंफ्यूजन था, तो इस वीडियो में आपका सभी क्लियर हो जाएगा। तो इसमें देखिए फर्स्ट पेपर जो होता है सभी के लिए कंपलसरी होता है। तो देखिए आप बिल्कुल ये मत सोचे कि आपको क्या छोड़ना है, तो आपको सभी करना है, बस पॉजिटिव रहे और जो है रेगुलर जो है आप तैयारी करें फ्रेंड्स। और देखिए मेरा जो है आपको सजेशन ये है फ्रेंड्स, आप एक प्रैक्टिस सेट देखिए, क्लास चल रही है रेगुलर, आप सेल्फ स्टडी करें खुद से और एक प्रैक्टिस सेट जरूर करें फ्रेंड्स दिन में आप। देखिए इसमें जो हमारा पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये है आपका, देखिए दांडी यात्रा की शुरुआत महात्मा गांधी ने कहां से की थी। तो देखिए कहां से की थी, तो ये जो की थी ये स्टार्ट की थी यहाँ पे, ये की थी साबरमती आश्रम से। कहां से की थी? साबरमती आश्रम से। पूछा जाता है दांडी यात्रा या दांडी मार्च 12 मार्च 1930 को ये शुरू की गई थी गांधी के द्वारा साबरमती आश्रम से। इसके बाद यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पे है, देखिए सुप्रसिद्ध, सुप्रसिद्ध वाद आईएनए मुकदमा से जुड़े अधिवक्ता निम्न में से कौन थे? भूला देसाई, आसफ अली, सुभाष चंद्र बोस या सी राजगोपालाचारी। तो सेकंड का जो इसका जो आंसर होगा ये है फ्रेंड्स देखिए आपका भूला भाई देसाई, तो इसका हो जाएगा ए आंसर इसमें। अब देखिए बात की जाए तो देखिए यहाँ पे आपका ये इनसे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है सी राजगोपालाचारी। तो ये थे स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर, यानी कि भारतीय व्यक्ति थे ये सी राजगोपालाचारी, एक शिक्षक के रूप में भी ये जाने जाते थे। इसके बाद यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है देखिए आपका, स्वतंत्रता का नवगृहीत तिरंगा पहली बार किस कांग्रेस अधिवेशन में फहराया गया था? तो आपको देखिए अगर पता है तो इसका आंसर जल्दी से कर दीजिए फ्रेंड्स। इसका जो आंसर होगा फ्रेंड्स ये है आपका लाहौर अधिवेशन 1929 में। आपको देखिए ये हुआ था लाहौर में, और इसकी जो अध्यक्षता की थी वो की थी पीटी नेहरू ने। किसने की थी? पीटी नेहरू ने। तो ये ध्यान रखिए, वैसे ही जो है मैंने जो आपका जो है ये पूरा का पूरा हिस्ट्री कराया है, तो आप उसमें वीडियो में जाके इसको देख सकते हैं, कंप्लीट आपका प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन है देखिए आपका इंपॉर्टेंट है, मार्त देवी की पूजा किस सभ्यता से संबंधित थी? देखिए ये जो थी ये थी आपका सिंधु घाटी सभ्यता से। कहाँ से थी? सिंधु घाटी सभ्यता से। तो यहाँ से अब देखिए सिंधु घाटी सभ्यता से ये क्वेश्चन आया था 2017 में। तो यहाँ पे क्वेश्चन और भी आ सकता है, सिंधु घाटी सभ्यता का अन्य नाम क्या है? सैंधव सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता या मोहनजोदड़ो की सभ्यता। तो इसको देखिए अन्य नामों से जाना जा सकता है, पूछा जा सकता है देखिए इनमें कौन सा स्थान जो है कहाँ कहाँ पे पाया गया, जैसे लोथल गुजरात में, आलमगीर मेरठ में। तो इस प्रकार से आपका क्वेश्चन आप उस टॉपिक को क्लियर करें फ्रेंड्स, आपका जो भी क्वेश्चन है इसमें आपका अगर टॉपिक्स क्लियर है तो आप क्वेश्चन बिल्कुल भी नहीं छोड़ेंगे, मैं ये मुझे विश्वास है आपका। इसके बाद यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है, यहाँ पे पांचवा क्वेश्चन ये है आपका, देखिए किस बौद्ध संत के प्रभाव में अशोक ने बौद्ध धर्म को जो है वो ग्रहण किया था? तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे हो जाएगा इसका उपगुप्त। क्या होगा इसका? उपगुप्त होगा। और देखिए जो आपका ये था मोगली, मोगली पुत्तुस जो थे उनके प्रभाव में आने के बाद जो है अशोक जो है पूर्ण बौद्ध बन गए थे। इसमें आपका बौद्ध संगति भी इन्होंने जो है अपने कराई थी इसमें। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आपका है, देखिए राजस्थान के माउंट आबू में दिलवाड़ा का जैन मंदिर किस धर्म के अनुयायियों के लिए जो है वो निर्मित किया गया है? ये जो क्वेश्चन है मैंने ये वीडियो में करा दिया हिस्ट्री में। तो ये देखिए है आपका जैनियों के जो है जैनियों द्वारा, तो इसमें हो जाएगा दिलवाड़ा का जैन मंदिर माउंट आबू राजस्थान में। तो इस प्रकार से आप क्वेश्चन को कर सकते हैं। इसी के अलावा और क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। देखिए आपका खजुराहो का मंदिर जो है मध्य प्रदेश में चंदेल शासकों द्वारा बनाया गया। और आपका देखिए जैसे कोणार्क में जो है कोणार्क का सूर्य मंदिर या जगन्नाथ मंदिर वो है आपका उड़ीसा में। वो क्वेश्चन भी आपके आ सकते हैं मंदिरों से रिलेटेड। तो फ्रेंड्स अगला जो क्वेश्चन है देखिए यहाँ पे ये है लेखक से संबंधित, गीत गोविंद के लेखक कौन थे? तो ये गीत गोविंद के जो लेखक थे ये थे जयदेव। अब देखिए यहाँ पे अगर बात की जाए तो यहाँ पे देखिए कालिदास को, इसको कहा जाता है भारत का शेक्सपियर। अगर बात की जाए तो यहाँ पे कल्हण की, तो इन्होंने की थी राजतरंगिणी एक पुस्तक है उसकी रचना की थी फ्रेंड्स। देखिए आप आपका देखिए उसमें जो है राजतरंगिणी में जो कश्मीर के शासक थे उनका जो है वर्णन किया गया था। और फ्रेंड्स देखिए अगर आप ये जो प्रैक्टिस सेट खरीदना चाहते हैं तो इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया, आप वहां से जाके जो है इसको खरीद सकते हैं आप। इसके बाद यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है ये भी इतिहास से है आपका, दिल्ली का वह कौन सा सुल्तान था जिसने खलीफा से किस प्रकार की जो है किसी भी प्रकार की जो है पदवी ग्रहण नहीं की थी? तो आपको जो है इसका आंसर करना है आठ का, तो ये हो जाएगा इसमें अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने जो है आंसर होगा इसका। और अलाउद्दीन जो है जो थे आपके, उन्होंने बाजार नियंत्रण लागू किया था अलाउद्दीन खिलजी ने ही। इसके बाद यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है देखिए आपका ये है आपका ज्योग्राफी से, यहाँ पे हमारे सौरमंडल का कौन सा जो ग्रह है आकार में पृथ्वी के समान है? तो आपको जल्दी से इसका आंसर करना है। तो ये हो जाएगा, देखिए यहाँ पे आपका हो जाएगा, ये हो जाएगा शुक्र। शुक्र को पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है। सबसे छोटा जो ग्रह है वो है आपका बुध। मंगल को जो है आपका लाल ग्रह बोला जाता है, बृहस्पति को पीला ग्रह, और जो कि बृहस्पति जो है सबसे बड़ा ग्रह है, सबसे बड़ा ग्रह है कौन सा है? बृहस्पति, और सबसे छोटा है बुध आपका। तो ये आपको टॉपिक जो है क्लियर कर लेने चाहिए फ्रेंड्स। देखिए अभी मैं ज्योग्राफी जल्दी कराने वाला हूं तो आपका जो है उसमें हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस ग्रह के अपने उपग्रह नहीं है? तो इसमें जो हो जाएगा आंसर ये हो जाएगा आपका बुध। दो उप देखिए ग्रह ऐसे हैं जिनके की उपग्रह नहीं है, कौन कौन से? बुध और शुक्र। अगला क्वेश्चन यहाँ पे, वायुमंडलीय दशा के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इसका ग्यारह का जो आंसर होगा फ्रेंड्स ये होगा मेट्रोलॉजी। क्या होगा? मेट्रोलॉजी हो जाएगा ये। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखिए, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली किस राज्य में स्थित है? तो यह है देखिए असम का है, और ये हाल ही में असम का जो है पैंतीसवां जिला बना था। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन, पश्चिमी घाट के उत्तरी भाग को किस नाम से जो है जाना जाता है? कोरोमंडल तट, मालाबार, कोंकण या उत्तरी सरकार? तो तेरह का जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा यहाँ पे कोंकण तट आपका, इसमें तेरह का सी आंसर होगा। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन है देखिए आपका, किस प्रजाति के वृक्ष नीलगिरी में जो है सामान्य रूप से मिलते हैं? अब देखिए नीलगिरी आपको पता होना चाहिए, नीलगिरी जो है एक पर्वत है आपका तमिलनाडु में, जो कि आपका पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट को जो है वो मिलाता है नीलगिरी पर्वत। देखिए वहां पे जो है किस प्रकार के जो है वो वृक्ष मिलते हैं। तो चौदह का आंसर हो जाएगा इसमें, ये आपका हो जाएगा सी ऑप्शन। देखिए यूकेलिप्टस वहां पे मिलते हैं। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, देखिए आपको ये भी ज्योग्राफी से संबंधित है, इसमें जो है मिलान करना है आपको। देखिए आपका किस प्रकार से ये मिलान होगा पंद्रह का, तो आपको इसका आंसर करना है। इसमें बताया गया देखिए कौन सा जो युग्म है वो सही है, तो इसमें जो युग्म सही होगा आपका ये होगा आपका, देखिए मानस आपका जो नदी है, वो है सहायक नदी है, वो मुख्य नदी है इसकी। देखिए आपका मानस ब्रह्मपुत्र से होगा, ये दोनों जो है वो रोंग है। तो इसमें देखिए बात की जाए तो देखिए आपका नरम नर्मदा पे, तो इस पे जो है सरदार सरोवर बांध बना है इस पे आपका देखिए। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन हो जाएगा, देखिए इसका जो आंसर होगा ये होगा, ए आंसर हो जाएगा इसमें। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन है देखिए आपका, ये ज्योग्राफी से ये भी क्वेश्चन आपका, निम्नलिखित में से कौन सा भारत की निम्न कृषि उत्पादकता के लिए उत्तरदायी नहीं है? तो कौन सा उत्तरदायी नहीं है, तो इसमें आपको आंसर करना है सोलह का। तो इसमें जो हो जाएगा ये हो जाएगा आवश्यक आदानों की उपलब्धता, देखिए आपका ये आंसर होगा। इसके बाद यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन होगा यहाँ पे सत्रह क्वेश्चन, इनमें से कौन सा लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए।
क्वेश्चन है आपका यह है पॉलिटी से, यानी कि आपको हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, यानी कि आपको कंप्लीट जो है आपको जीके करना है आपका। आपको कॉमर्स वालों को ये नहीं सोचना कि क्या छोड़ना है, एग्रीकल्चर और साइंस, तो सभी को करना है बिल्कुल पॉजिटिव होके। और फ्रेंड्स मेरा सभी को सजेशन है कि आप जो है एक प्रैक्टिस सेट ले ले, एक प्रकाशन का या दो प्रकाशन का खरीद ले। आप कम से कम 30 प्रैक्टिस सेट या आप लगभग जो है 30 प्रैक्टिस सेट आप निकालें और दो प्रैक्टिस सेट वैसे खरीद ले आप कोई भी दो या तीन पब्लिकेशन का, तो उससे एक आपकी जो है अच्छी तैयारी हो जाएगी बहुत ही अच्छे से। इसमें आपका आंसर होगा इनमें से कौन सा लोकतांत्रिक व्यवस्था के लिए अपरिहार्य है, तो सत्रह का जो आंसर होगा इसमें ये हो जाएगा फ्रेंड्स देखिए स्वतंत्र निष्पक्ष जो है चुनाव इसमें, सॉरी देखिए फ्रेंड्स देखिए जो है स्पीड के चक्कर में थोड़ा सा जो है मिस्टेक हो जाता है, तो इसमें जो है स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव, अवसर की समानता, अधिकारों की सुरक्षा, तो इसमें या ये सभी, तो इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा सभी। देखिए ज्यादातर जो क्वेश्चन आपके पेपर में आएंगे जैसे उपयुक्त दोनों, तो उसका जो आंसर होता है ज्यादातर दोनों वाला होता है या उपयुक्त सभी, ज्यादातर आपके आंसर यही होते हैं, या उपयुक्त सभी में उपयुक्त सभी वाला आंसर होता है या उपयुक्त दोनों में दोनों वाला आंसर होता है। ऐसे आपको दोनों पेपर में जो है पूरा आपके 200 के 200 क्वेश्चन में कम से कम 6 से 7 8 क्वेश्चन जो है आपको मिलेंगे, उनका आंसर यही होगा ज्यादातर फ्रेंड्स। फिर भी आप देख लीजिए इसमें। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन ये भी पॉलिटी से है आपका, देखिए संविधान किस तिथि को जो है पूर्णतः बनकर तैयार हुआ, तो आपको इसका आंसर करना है। तो ये जो तैयार हुआ था ये हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसके बाद यहाँ पे ये है आपका मौलिक अधिकार, जो आपका ये टॉपिक था वो मैंने करा दिया। भारत के संविधान में मौलिक अधिकार है मूल संविधान के भाग के रूप में या चौथे संविधान संशोधन द्वारा जोड़े गए मौलिक अधिकार, या संसद द्वारा जोड़ा गया, या बयालीसवें संविधान संशोधन। आपको आंसर करना है। इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा, इसमें ए ऑप्शन होगा, यानी कि मूल संविधान के एक जो एक भाग के रूप में जो है वो जोड़ा गया था इसमें। अब देखिए यहाँ पे अगर बात की जाए तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपका ये है आपका बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, इसको जो है आपका लघु संविधान भी जो है बोला जाता है। इसमें जो आपका मूल कर्तव्य है उसमें जो है ये जोड़ा गया था। मूल मूल कर्तव्य किसके द्वारा जोड़ा गया था? बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। इसके बाद यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है देखिए ये भी आपका अनुच्छेद से है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा यह शर्त लगाई गई कि राज्य के नीति निदेशक जो सिद्धांत है किसी न्यायालय के द्वारा जो है वाद विवाद योग्य नहीं होंगे, तो आपको जो है अनुच्छेद भी करने होंगे आपको। इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा फ्रेंड्स देखिए आपका अनुच्छेद सैंतीस आपका आंसर होगा इसमें। इसके बाद आगे भारतीय संविधान के अंतर्गत नीति निर्देशक सिद्धांतों का मुख्य उद्देश्य क्या है, तो इनका उद्देश्य आपको बताना है इसमें। तो इसका जो उद्देश्य है वो है आपका लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना। इसमें देखिए मैंने जो तत्व ये कराए थे उसमें ये जो है आपका पहला या दूसरा क्वेश्चन था आपका।
आपको जो जी के मैं करा रहा हूँ फ्रेंड्स, देखिए आप सेल्फ भी स्टडी भी कर सकते हैं बुक से, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी करनी है तभी आप इस एग्जाम में बहुत ही अच्छे मार्क्स आप ला सकते हैं। आपको कट ऑफ का देखिए ध्यान नहीं देना कि कितना कट ऑफ जाएगा, 220 जाएगा, 230 जाएगा। आप 400 में से कम से कम देखिए वहाँ पे आप 260 या 70 का जो है टारगेट बना के चले, आप डेफिनेटली जो है आप फ्री सीट ले लेंगे फ्रेंड्स इसमें। देखिए आपका ये अगला क्वेश्चन देखिए आपका हिस्ट्री से है, देखिए सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कौन है, तो सांख्य के है ये यहाँ पे ये हो जाएंगे कपिल मुनि आपका। देखिए बात की जाए तो यहाँ पे गौतम की, तो यह है न्याय के आपका, न्याय का गौतम हो जाएगा। तो इतिहास से भी काफी सारे जो है क्वेश्चन आ रही है। ये क्वेश्चन है आपका, देखिए आपका बात की जाए तो देखिए कॉमर्स से या इकोनॉमिक्स से ये क्वेश्चन है आपका। देखिए सामूहिक उपभोग का अर्थ क्या होता है, तो आपको इसका आंसर करना है। सामूहिक उपभोग का अर्थ होता है देखिए इसमें होता है घरेलू खपत हो जाएगा, इसमें ये आंसर होगा इसमें। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसी वस्तु की मांग लोचदार है, तो किसकी मांग लोचदार होती है, 24 में इसमें हो जाएगा आपका ये सी ऑप्शन होगा चावल की। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, इसके बाद जो क्वेश्चन फ्रेंड्स देखिए ये भी इकोनॉमिक्स है, तो यानी कि आपका जो है साइंस वालों को ये देखना है कि आपको इकोनॉमिक्स भी करना पड़ेगा, यानी कि आपका इकोनॉमिक्स से फर्स्ट पेपर में 6 से 7 क्वेश्चन आराम से आ जाते हैं इसमें। नकदी रिजर्व अनुपात और खुली बाजार क्रिया निम्नलिखित में से किसके उपकरण है, तो ये किसके उपकरण है आपको बताना इसमें। तो ये जो उपकरण है ये है मौद्रिक नीति के, किसके है, मौद्रिक नीति। और जो मौद्रिक नीति वो जो है वो बैंकिंग में जो पूरा का पूरा जो क्वेश्चन आते हैं आपके बैंकिंग से रिलेटेड आपका, या आपका मौद्रिक नीति से, या राजकोषीय घाटा, बजट घाटा, या आपका जो है योजना है, वो कंप्लीट आपका इकोनॉमिक्स में जो है वो पूरा का पूरा आपको टॉपिक मिल जाएगा वहां पे आपका। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन है देखिए आपका, निम्नलिखित में से जो है आपका क्या वैकल्पिक मुद्रा का एक उदाहरण है, तो इसमें देखिए 26 का जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा यहाँ पे आपका सी ऑप्शन, यानी कि चेक जो है आपका वैकल्पिक मुद्रा का एक उदाहरण है इसमें। इसके बाद यहाँ पे पूछा जा सकता है देखिए करेंसी जो नोट होते हैं यहाँ पे इसके जो है वो बनाए कहाँ पे जाते हैं आपका सिक्के, और देखिए किस प्रकार के जो है सिक्के या बॉन्ड से जो रिलेटेड है क्वेश्चन पूछा जा सकता है। इसमें आपका जो अगला क्वेश्चन है गोल्डन हैंडशेक स्कीम का संबंध देखिए किससे है, तो आपको बताना इसमें। तो इसका जो संबंध है वो है स्वैच्छिक सेवा निवृत्ति से, तो इसमें हो जाएगा इसमें 27 का हो जाएगा इसमें डी ऑप्शन। और जो है ये अगर बात की जाए तो इसका जो जन्म हुआ था ये 1960 में हुआ था, और ये कहाँ पे हुआ था 1960 में आपका गोल्डन हैंडशेक कहाँ पे हुआ था, ये हुआ था आपका ब्रिटेन में आपका, याद रखिए इसको। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस, किस पंचवर्षीय योजना में वास्तविक विकास दर लक्षित विकास दर से जो है वो कमी थी? तो इसमें आपको आंसर करना है इसमें आठवीं, चौथी, पांचवी या सातवीं। तो ये जो थी ये थी चौथी में, यानी कि आपका इसमें हो जाएगा अट्ठाईस का बी ऑप्शन होगा इसमें सही। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से क्या मात्रात्मक साख नियंत्रण की एक विधि नहीं है? तो इसमें बताना है उनतीस में, तो इसमें जो आंसर होगा ये होगा इसमें डी ऑप्शन होगा, बचत खातों पर ब्याज दर में बढ़ोतरी से। और देखिए बैंक दर जो होती है ये बैंक जो है आरबीआई निर्धारित करता है। कौन करता है ये बैंक दर निर्धारित? ये करता है आपका आरबीआई। देखिए आरबीआई से संबंधित क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए आरबीआई यानी कि भारतीय रिजर्व बैंक या reserve bank of India, RBI, इसकी जो स्थापना हुई थी वो हुई थी यहाँ पे आपका उन्नीस सौ उन्नीस सौ पैंतीस। देखिए आपका जो है अगर बात की जाए तो देखिए राष्ट्रीयकरण की वो होता आपका उन्नीस सौ उनचास। कब हुआ था? उन्नीस सौ उनचास को जो है इसका राष्ट्रीयकरण हुआ। बात की जाए तो देखिए मुख्यालय की, इसका है जो मुख्यालय है वो आपका मुंबई में। कहाँ पे है? मुंबई में है। इससे क्वेश्चन जो है वो पूछे जा सकते हैं इसमें आपका। इसके बाद यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है देखिए आपका, ये क्वेश्चन है आपका तरलता अधिमान क्या होता है। तरलता अधिमान आपको बताना है क्या होता है इसमें। तो इसमें जो हो आपका तरलता अधिमान क्या होता है, तो वो होता है संपत्ति रखने की इच्छा। इच्छा क्या होगा इसमें? डी संपत्ति रखने की इच्छा को जो है तरलता अधिमान जो है कहा जाता है इसमें। इसके बाद आगे क्वेश्चन है देखिए आपका, प्रति सेकंड एक खरब गणना करने की क्षमता से युक्त परम, देखिए कितना है आपका, ये आपका दस हजार कंप्यूटर का जो है निर्माण वो किसने किया आपका, ये किया सी डैक ने, यानी कि इसमें जो है सी ऑप्शन हो जाएगा इसमें। इसके बाद यहाँ पे देखिए कंप्यूटर से भी क्वेश्चन आते हैं, दो से तीन क्वेश्चन आ जाते हैं आराम से। डीटीपी का जो है विस्तार करें तो इसमें फुल फॉर्म भी आई थी, देखिए 2018 में भी दो फुल फॉर्म आई, तो 17 में भी, यानी कि आपका फुल फॉर्म से भी संबंधित क्वेश्चन आएगा, एक से दो क्वेश्चन आपका। देखिए आपको बताना है डीटीपी का विस्तार करें तो इसमें आपका हो जाएगा, इसमें 32 का होगा डेस्क डेस्कटॉप पब्लिशिंग, यानी कि इसमें हो जाएगा ए ऑप्शन इसमें सही हुआ। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, ये है देखिए विविध वाला जो जीके होता है, देखिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर गुट निरपेक्षता से क्या तात्पर्य है, तो गुट निरपेक्षता से जो तात्पर्य है देखिए आपका ये है आपका शक्ति पुंजों से जो है वो तटस्थता, तो इसमें तैंतीस का हो जाएगा इसमें आपका बी ऑप्शन सही इसमें आपका। और बात की जाए तो देखिए इसमें गुट निरपेक्षता की जो जो है ये शुरुआत की गई, ये की गई थी आपका 1961 में। कब की गई थी? 1961 में आपका। अगर बात की जाए तो देखिए इसका जो है पहला जो सम्मेलन हुआ था वो हुआ था बेलग्रेड में। कहाँ पे हुआ था? बेलग्रेड। तो देखिए ये आपका जो यूएनओ होता है, संयुक्त राष्ट्र संघ हुआ या गुट निरपेक्षता हुआ या यूएनओ या आपका देखिए डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, तो इनसे जो आपका ये संस्थाएँ है या आपका ये जो आपके क्वेश्चन आते हैं संस्था से रिलेटेड या मुख्यालय से रिलेटेड, यहाँ से भी क्वेश्चन आएगा, दो से तीन क्वेश्चन आराम से आ जाता है। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है, देखिए भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य कब बना, तो आपको इसका आंसर करना है इसमें चौंतीस का। तो ये जो बना था ये बना था वर्ष 1945 में। देखिए आपको बात की जाए तो संयुक्त राष्ट्र संघ की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी आपका 24 अक्टूबर। कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को। देखिए उसी वर्ष जो है ये जो है भारत इसका सदस्य बन गया था। इसमें क्वेश्चन पूछा जा सकता है इसकी स्थापना कब हुई, यूएनओ की, यूएनओ या यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन या संयुक्त राष्ट्र संघ। इसका देखिए अगर बात की जाए तो देखिए दिवस कब मनाया जाता है, तो ये मनाता है 24 अक्टूबर को। 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ की स्थापना हुई और भारत भी 1945 में ही इसका सदस्य बन गया था। तो आपको देखिए कोई भी क्वेश्चन आता है तो आपको उसकी डिटेल पता होना चाहिए, तभी आप एग्जाम में जो है अच्छा कर सकते हैं। आपको फिर ऑप्शन देखने की वहां पे जरूरत नहीं पड़ेगी। अगला क्वेश्चन यहीं पे, संयुक्त राष्ट्र संघ की महासभा के जो है अनुसार किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है? तो ये जो मनाया जाता है ये मनाया जाता है आपका 21 सितंबर को। कब मनाया जाता है? 21 सितंबर को। और 14 सितंबर को क्या मनाया जाता है? हिंदी दिवस। 14 सितंबर को हिंदी दिवस आपका। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखिए आपका ये आ गया क्वेश्चन, देखिए किससे आया, डब्ल्यूटीओ आपका आया है ये डब्ल्यूटीओ से, या वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन या विश्व व्यापार संगठन आपका। देखिए का इसका उद्देश्य आपको बताना है, इसका उद्देश्य क्या है। तो इसका जो उद्देश्य है ये है आपका विश्व व्यापार की मात्रा में वृद्धि करना और प्रबंधों की जो है वो समाप्ति। तो इसमें हो जाएगा, इसमें सी ऑप्शन होगा इसमें। तो अब आपको क्लियर हो गया फ्रेंड्स, देखिए किन किन टॉपिक से जो है क्वेश्चन आते हैं, तो आपका जो टोटल जीके है वो आएगा फर्स्ट पेपर में। देखिए कौन सा पुरस्कार जो है खेल क्षेत्र में प्रशिक्षण के लिए दिया जाता है, सैंतीस का आंसर हो जाएगा इसमें, ये हो जाएगा आपका बी ऑप्शन द्रोणाचार्य पुरस्कार, ये दिया जाता है कोच को। किसको दिया जाता है? कोच को आपका। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पे है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए ये अर्थशास्त्र का नोबेल किसके द्वारा दिया जाना आरंभ हुआ? तो ये किसके द्वारा दिया जाना आरंभ हुआ था? तो ये हुआ था देखिए स्वीडिश यानी कि स्वीडन सेंट्रल बैंक के द्वारा। देखिए अगर बात की जाए तो किसकी याद में ये दिए जाते हैं, जो आपका नोबेल पुरस्कार ये दिए जाते हैं अल्फ्रेड नोबेल की याद में। कितने क्षेत्रों में ये दिए जाते हैं आपके छह क्षेत्रों में आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, आपका बायो यानी कि चिकित्सा, इकोनॉमिक्स और आपका हो जाएगा आपका शांति, शांति और छठा जो हो जाएगा आपका वो हो जाएगा आपका साहित्य। तो आप इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी कर सकते हैं आपका, यानी कि छह क्षेत्रों में जो है नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं और स्वीडन की ये संस्था के द्वारा दिए जाते हैं। किसकी याद में? अल्फ्रेड नोबेल की। अगर बात की जाए तो अल्फ्रेड नोबेल का जो क्वेश्चन आया था, एक क्वेश्चन और था आपका, वो था देखिए किसका आविष्कार किया इसने, तो वो किया था डायनामाइट का। किसका आविष्कार? डायनामाइट।
तो इस प्रकार से आप इनकी जो है डिटेल्स पढ़ सकते हैं। और अब की बार जो बात की जाए देखिए नोबेल पुरस्कार से संबंधित 2000 आपका अब की बार जो किस क्षेत्र में नहीं दिया गया, तो आपका जो है ये नहीं दिया गया आपका साहित्य पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है, मूर्ति देवी जो दिया जाता है, ये दिया जाता है आपका देखिए भारतीय ज्ञानपीठ ट्रस्ट के द्वारा, यानी कि इसमें जो है आपका उनतालीस का सी हो जाएगा। देखिए आपका पुरस्कार से भी संबंधित आएगा, यहाँ पे दो से तीन क्वेश्चन आपका आ जाएगा। और वहीं पे देखिए आपका इसमें जो है चार से पांच जो क्वेश्चन आपका आएगा फ्रेंड्स, ये आएगा आपका करंट अफेयर से। तो आप करंट अफेयर्स पे जो है थोड़ा सा ध्यान जरूर दे, ज़्यादा ध्यान ना दे, ज़्यादा जो ध्यान दे आप ओल्ड जीके पे दे, आप ज़्यादा से ज़्यादा आप। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पे आपका देखिए संयुक्ता पाणिग्रही का संबंध जो है किस नृत्य से है, तो आपको इसका आंसर करना है इसमें आपका चालीस का जो पाणिग्रही का संबंध है वो है आपका ओडिसी से, यानी कि आपका ओडिसी जो नृत्य है आपका उड़ीसा का, तो वहां से संबंधित है। इसके बाद यहाँ पे अगर बात की जाए तो देखिए नृत्य से संबंधित क्वेश्चन जो आपका आता है, अगर बात की जाए तो देखिए कथक ये आपका उत्तर भारत का, और ये भरतनाट्यम ये आपका तमिलनाडु का। और देखिए आपका देखिए केरल की बात अगर की जाए तो देखिए केरल का इंपॉर्टेंट देखिए नृत्य है वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपका। केरल का कौन सा है आपका, एक है कथकली, कौन सा है कथकली आपका। दूसरा और नोट्स कर लीजिए आप यहाँ पे, कथकली एक है मोहिनी अट्टम, कौन सा है मोहिनी अट्टम आपका। तो ये जो है नृत्य है। इसके अलावा देखिए यहाँ पे अगर बात की जाए नृत्य की, पंजाब का है देखिए गिंदा गिद्दा है, भंगड़ा है, तो यहाँ से नृत्य से संबंधित क्वेश्चन आते हैं। और बात की जाए तो देखिए एक गरबा है आपका, गरबा, तो ये जो आपका नृत्य है ये आपका गैस से गरबा गैस से हो जाएगा यहाँ पे गुजरात। तो फ्रेंड्स देखिए आपको जो है नृत्य से संबंधित भी क्वेश्चन करने हैं आपको, यानी कुल मिला के कोई भी टॉपिक नहीं छोड़ना है। ज़्यादा से ज़्यादा आप जो सेल्फ स्टडी करें, और जहाँ पे हमारा जो ये चैनल पे पूरा क्लास चल रहा है तो आप यहाँ पे भी जो है रेगुलर एक्टिव रहे इसमें आप। इसके बाद यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन है देखिए, विश्व के सात महासागरों को पार करने वाली पहली महिला कौन थी? तो इसका जो आंसर होगा ये इकतालीस का ये हो जाएगा देखिए बुला चौधरी। कौन थी ये? बुला चौधरी आपका। अगला क्वेश्चन यहाँ पे फ्री थ्रो का संबंध किस खेल से है? देखिए आपका फ्री थ्रो का संबंध किस खेल से, तो बताना है वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, बैडमिंटन या क्रिकेट इसमें आपका, यानी कि आपका जो बयालीस का हो जाएगा ये हो जाएगा आपका, ये है आपका बास्केटबॉल से आपका। देखिए जैसे क्रिकेट से भी बुझा जा सकता है, जैसे इसमें आपका क्रिकेट से गूगली हुआ, तो इस प्रकार से आपका बैडमिंटन, वॉलीबॉल या आपका फुटबॉल से जो है रिलेटेड जो आपकी शब्दावली होती है वो भी आ सकती है यहाँ पे आपका। इसके बाद अगला क्वेश्चन है देखिए, स्पेल ऑन दी टाइगर पुस्तक किसके द्वारा जो है वो लिखी गई? स्पेल ऑन दी टाइगर, यानी कि आपका जो है इसमें तैंतालीस का जो है ये किसकी थी, किसके द्वारा लिखी गई? तो ये लिखी गई थी सैयद माउंटो मरी के द्वारा, यानी कि इसमें जो है आपका सी ऑप्शन होगा तैंतालीस का। अगला क्वेश्चन यहाँ पे ये आपका फिजिक्स से क्वेश्चन है देखिए आपका, रंग वर्णांधता किस प्रकार का रोग है? सॉरी बायो, बायो से है देखिए क्वेश्चन, तो किस प्रकार का रोग है, इसको क्या बोला जाता है? देखिए चवालीस का हो जाएगा इसमें, ये हो जाएगा आपका अनुवांशिकी, इसको जो है जन्मजात बोला जाता है अनुवांशिकी को, और जो ये है रंग वर्णधनता इसको बोला जाता है कलर ब्लाइंडनेस। देखिए आपका इसमें जो है आप ध्यान रखिए इसमें फ्रेंड, देखिए प्राथमिक रंग, प्राथमिक रंग कौन कौन से है देखिए इसमें, तो इसमें आपका देखिए हरा, हरा, यहाँ पे आपका हरा, नीला और कौन सा हो जाएगा लाल। देखिए देखिए आपका ग्रीन, ब्लू और रेड, ये जो है प्राथमिक रंग है, इनकी जो है पहचान नहीं कर पाता वहाँ यहाँ पे अगर किसी को कलर ब्लाइंडनेस है। अब देखिए कुछ अनुवांशिक रोग होते हैं या जन्मजात रोग होते हैं, वो आप यहाँ पे देख लीजिए। इसके बाद है आपका विटामिन से क्वेश्चन। देखिए बेरी बेरी रोग भोजन में किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो काफी सारे ये जो है आपका ये होता है देखिए विटामिन बी वन, आपका इसमें होगा ए आंसर। देखिए इसके अलावा एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, काफी बार पूछा जा चुका है। देखिए विटामिन बी बारह, तो इससे एक क्वेश्चन आता है, देखिए इसमें क्या होता है, तो इसमें, इसमें होता है कोबाल्ट। क्या होता है आपका? कोबाल्ट आपका, यानी कि बाल्ट, बाल्ट से बारह, बारह से बाल्ट, यानी कि आपका विटामिन बी बारह में बोला जाता है क्या उपस्थित होता है, इसमें होता है कोबाल्ट, यानी कि आपका सीओ, सीओ को बोला जाता है कोबाल्ट आपका। देखिए इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन, विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है? तो आपको इसका आंसर करना है विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है। तो इसका जो रासायनिक नाम होता है ये होता है आपका पायरिडॉक्सिन। क्या होता है इसमें? इसमें हो जाएगा आपका बी ऑप्शन। तो देखिए आपका पूछा जा सकता है विटामिन ए का नाम, बी का नाम, सी का नाम और डी का नाम। देखिए आपका, और विटामिन जो आपका ये होते हैं विटामिन सी और विटामिन बी, ये जो है पानी में घुलनशील होते हैं, बाकी जो है वे होते हैं वसा में। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन, ये आपका फिजिक्स है, गति के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो गति के नियम का जो प्रतिपादन किया था ये किया था आपका, किसने किया था? ये किया था न्यूटन ने। गति के नियम कितने दिए थे? वो दिए थे तीन नियम आपका। कौन से थे? तीन नियम। जड़ से क्रिया आपका, ये ट्रिक थी जब मैंने कराया था, जड़ से क्रिया। आपको इसका पूरा डिटेल देखिए, आप अगर देखना चाहते हैं तो वीडियो में जाके जो है प्लेलिस्ट में वहां से देख लीजिए, जो आपका जो आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो का वीडियो था। जड़ से हो जाएगा जड़त्व का नियम, से से संवेग का नियम और क्रिया से क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। देखिए जैसे रॉकेट वहां पे छूटता है तो देखिए एक प्रेशर जाता आगे की ओर है और एक प्रेशर पीछे की ओर छोड़ता है। देखिए इसी के और उदाहरण देखिए, आप वहां पे पानी में तैरते हो तो इस प्रकार से आपका। इसके बाद यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, देखिए किस रोग से पीड़ित व्यक्ति में चोट लगने के काफी समय बाद तक भी रक्त जो है लगातार बहता रहता है? तो इसमें जो बहता रहता है ये आपका जो है एक रोग है, ये जन्मजात रोग है हीमोफीलिया।
इसमें देखिए ज़्यादा बहने के कारण जो है उसकी रोगी की मृत्यु हो जाती है और ये कैसा है रोग, जन्मजात है आपका। कलर ब्लाइंडनेस आपका पाउल सिंड्रोम, यानी कि जिसमें जो है गुणसूत्र घट जाते हैं बढ़ जाते हैं, तो घट जाने बढ़ जाने के कारण उसको बोला जाता है मंगोलिक जड़ता या पागलपन हो जाता है उसको। तो ये सभी रोग कैसे है, अनुवांशिक रोग या जन्मजात रोग होते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, सॉरी फ्रेंड्स यहाँ पे वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, थोड़ा सा जल्दी इसको जो है एंड करते हैं। इसमें देखिए दवा व खाद्य पदार्थों के संरक्षण आदि में किस अम्ल का जो है वो प्रयोग किया जाता है, तो किस अम्ल का प्रयोग किया जाता है, ये किया जाता है आपका बेंजोइक अम्ल का या बेंजोइक एसिड। इसमें हो जाएगा बी ऑप्शन होगा इसमें सही। अगला क्वेश्चन है देखिए आपका बायो से भी लैंगिक जनन की विधि की खोज जो है वो किसने की थी, तो ये 50 का आंसर हो जाएगा इसमें, ये हो जाएगा ए आंसर होगा यहाँ पे आपका जिंडर एवं लैंडरबर्ग आपको देखिए आपका। तो फ्रेंड्स देखिए कंप्लीट हो चुका है ये हमारा जो ये पेपर था। आप इसी के बाद जो है अगला अगर आप वीडियो देखिए देखना चाहते हैं 2018 के, तो आपको जो है वो प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वीडियो मैंने डाल दिया फ्रेंड्स आपका। फ्रेंड्स देखिए आप जो है कमेंट करके बताइए फ्रेंड्स जो है आपका ये प्रैक्टिस सेट कैसा रहा। और फ्रेंड्स देखिए आपको बताना इसमें आपका कितना जो है आपका स्कोर हुआ, कितना स्कोर हुआ, तो आपको कमेंट में बताना है कितना आपने स्कोर किया। और देखिए फ्रेंड्स आप सभी को मेरा जो है सजेशन फिर है, बार बार यही सजेशन है। आप देखिए क्लास रेगुलर रखिए अपनी, और यूट्यूब से भी करिए आप जो है हमारी क्लास चल रही है, और वहां पे आप सेल्फ स्टडी करिए अपना जो है बुक्स मैंने बता दिया था। देखिए अगर अभी भी किसी को कंफ्यूजन है, देखिए अगर आप हिंदी का जो है बुक्स लेना चाहते हैं, हिंदी का जो है बुक्स ले लीजिए, आपका लूसेंट होता है, एक लूसेंट है, एक आता है आदित्य पब्लिकेशन, वो बेस्ट है। रीजनिंग के लिए आर के झा या राम सिंह यादव वो बेस्ट है। आर्ट्स ग्रुप के लिए agarwal examcart का बुक है वो आप बेस्ट है, उसका जो प्रैक्टिस सेट भी आता है 15 प्रैक्टिस सेट, आप वो खरीद लीजिए। अगर आप साइंस से है या आप कॉमर्स ग्रुप से है या एग्रीकल्चर से, तो आपके लिए बेस्ट होगा अरिहंत पब्लिकेशन बेस्ट है। तो आप सभी बुक खरीद लीजिए और सेल्फ स्टडी ज़्यादा से ज़्यादा करिए, बिल्कुल जो है आप पॉजिटिव होकर तैयारी करें आप फ्रेंड्स।